तापदी की शुरूआत में एक संथ हुए यूरोप में जिनका नाम था वेलेंटाइम ये हुए रोम में और उस समय रोम का राजा था क्लॉडियस बड़ा खुरूर आतंकी उसकी क्रूर तावर आतंक के किस्से यूरोप के इतिहास में भरे पड़े तो क्लॉडियस जो है कहता है कि भई हम तो महान यूरोपियन परंपरा के वाहक हैं जिसमें इस्तुरी को तो रखेल बना के ही रखा जा सकता है पत्मी का दरजा उसको देना मूर्खता है उसी क्लॉडियस के राज में ये वेलेंटाइन हो गए जो गाउगाउं घूम घूम के कहते थे कि भाई शादी करो शादी करके रहो और एक पत्मी के साथ हो ताहित्य का थोड़ा अध्यन किया और भारती साहित्य से उन्हें पता चला कि एक पत्मी के साथ रहना एक स्तुरी के साथ रहना कितना सुखद होता है उसमें कॉम्प्लिकेशन्स कम होते हैं उसमें बी पार बहुत चला है यूरोप के लोगों के साथ वाया अफ्रीका अच्वी शताबदी के शुरू आत्में और चौथी शताबदी के अंत में वेलेंटाइन को भारत का कोई शास्त्र मिल गया उसका उन्होंने अध्यान कर लिया अध्यान करके पता चला कि भारत की परिवार व् जाके और लोगों को समझाते थे शादी करने के क्या फाइदे है और शादी करने के बाद शारीरिक संबंद रखने के क्या फाइदे है वो सब समझाया करते थे Claudius जो था उनसे चुड़ता था Claudius ये कहता था कि हमारी जो महान परमपरा है यूरोप की शादी नहीं करने की उसका ये नाश करने में लगे हुए बहुत ज़्यादा गुस्सा जब आया Claudius को तो Claudius ने क्या किया Valentine को फांसी पर चढ़ाने का आदेश दे दिया राजा जो होता था वो कोई भी आदेश दे सकता था राजा के मुझ से निकले हुए शब्द ही कानून माने जाते थे तो Claudius ने Valentine को फांसी पर चढ़ाने का आदेश दे दिया और 14 फरवरी सन 498 को Valentine को फांसी पर चढ़ा दिया गया अब हुआ क्या कि जिन लोगों की शादिया कराई थी Valentine में वो सब दुखी हो गए और वो सब इकठे हुए और यूरोप में आपको शायद मालूम है या नहीं सन 1950 तत फांसी देने की परंपरा खुले मैदान में होती थी दंड जो है ना फांसी जैसा में लाके शादियां कराते थे बच्चों की तो जिनकी शादियां कराई थी Claudius ने उन सब को एकठा करके उनके सामने Claudius के अधिकारीयों ने वेलंटाइन को फांसी पे चढ़ा दिया तो उनके जो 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 चेले चपाटे थे वेलेंटाइन के वो सब बहुत दुखी हुए तो उनके दुखद याद में 14 फरवरी 498 वैसे उन्होंने वेलेंटाइन डे मनाना शुरू कर दिया तो उस दिन से यूरोप में वेलेंटाइन डे मनाया जाता है मने वेलेंटाइन एक ऐसे व्यक्ति जो शादियां कराते फिरते थे उनको चूकी राजा ने फासी की सजा दे दे तो उनकी याद में वेलेंटाइन डे मनाया जाता है ये है वेलेंटाइन डे की हिस्ट्वी अब हमारे यह जो वेलेंटाइन आ गया है इसकूलों में, कॉलेजों में बड़े धूम धाम से मनाया जा रहा है और हमारे लड़के लड़कियां बिना सोचे समझे एक दूसरे को कार्ड दे रहे हैं वेलेंटाइन डेके कार्ड छपने लगे और उसमें अंग्रेजी में लिखा होता है Would you be my valentine this year? Would you be my valentine this year? और ये जो लड़के लड़कियां है इनको कुछ सोच समझतो है नहीं तो ये अपने दादा दादी को भी वोई कार्ड दे देते है Would you be my valentine this year? अपने मंभी पंपा को कार्ड दे देते है Would you be my valentine this year?